चंद्रपूर से इतना सारास नहीं मिलना मेरे लिए और भी विशेश है एक चंद्रपूरी ही है जिसने अयोध्या में भव्य राम मंदिर निर्मान के लिए लकडी भेजी नए भारत की प्रतीक संसत की नई इमारत में भी चंद्रपूर की ही लग लकडी लगी हुई है चंद्रपूर की खाती पुरे देश में पहुँची है समस्त बंदु भगिनिना गुडी पाड़गाचा आणि नूतन वर्षाचा हारदीग सुबेच्चा साथियों 2024 लोकसभाच चुनाव स्थिर्ता बनाम अस्थिर्ता के बीच का चुनाव है एक और भाजपा एंडिये है जिसका धे है देश के लिए कड़े फैसले लो बड़े फैसले लो दूसरी और कॉंग्रेस और इंडी गड़बंदन है जिसका मंत्र है जहां भी सकता पाओ खूब मलाईख खाओ गड़बंदने हमेशा देश को अस्थिर्ता में जोका है एक स्थीर सरकार क्यों और कितनी जरूरी होती है ये महराश्च्ट से बहतर और कौन जानेगा इंडी एलाइट की केंद्र में जब तक सरकार रही महराश्ट की लगातार उपेख्शा होती रही भाई और बहनों हमारी सरकार ने महराश्ट और विदर्प के विकास के लिए इन सभी योजनाओं को फिर से शुरू किया है मुक्यमंत्री एकडाजी सिंदे उप मुक्यमंत्री देवेंदर फड़नविश जी और अजीद पवार जी के साथ पूरी सरकार दिंदरात काम कर रही है विकास के बड़े काम तेजी से पूरे हो रहे हैं और जब नियत सही होती है तो नतीजे भी सही होते हैं इसलिए इसलिए साथ्यवाद देश का दलीज पिछड़ा आदिवासी और गरीब मोदी सरकार को अपनी सरकार मानता है अपनापन मैसूस करता है मोदी किसी शाही परिवार में पैदा होकर प्रधान मंत्री नहीं बना मोदी गरीब परिवार में जन्मे लेकर आपके बीच रहकर यहां तक आपने पहुचाया है और इसलिए मुझे पता है जिन करोड़ों देश वाद्शियों के पास अपना गर नहीं था उनमें जादातर दलीज पिछड़ा आदिवासी ही थे हमारे यहां मराठी में एक कहावत होती है कडू कार ले तुपा तल ले साखरित गोल ले तरी कडूते कडूरूच यानि कडवे करेले को गी में तले या सक्कर में घुले वो फिर भी कडवा का ही कडवा ही रहता है यह कहावत कॉंग्रेस पर सटीक लागू होती है होती है यह नहीं होती है होती है वो सुधर ही नहीं सकते हैं वो कभी नहीं बदर सकते हैं अपनी कर्टूतों के कारण आज कॉंग्रेस पार्टी देश के बीतर जन समर्थन खो चुकी है इसलिए अब कॉंग्रेस खूल कर बाटों और राज करों के खेल पर उतर आई है कॉंग्रेस ने अपना जो गोशना पत्र निकाला है उसमें भी मुस्लिम लिख की भाशा लिखी गई है क्या ही आपको मंजूर है यह देश चुछ